तो कैसे मैं अपग्रेड हुआ इस बच्चे GHOST RIDER से इस वाले GHOST RIDER के अंदर एंड उसके बाद मैं अपग्रेड हुआ इस खतरनाक GHOST RIDER के अंदर। फाइनली इतने दिनों बाद आज मैं पुलिस स्टेशन के अंदर जाने वाला हूँ, क्योंकि मैं इतने दिनों से छुट्टी पे था। एंड भाई आज तो काफ़ी सारे ऑफिसर्स आए हैं, तो फटाक से भाई अपनी भी गाड़ी यहाँ पे पार्क कर देते हैं। लेकिन भाई यहाँ पे तो जगह ही नहीं है, सभी ने गाड़ी लगा के रखी। ओके ओके भाई यहाँ पे एक जगह है, तो यहाँ पे अपनी कार को लगा देते हैं। एंड भाई मुझे काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है, क्योंकि भाई मुझे छुट्टी सिर्फ दस दिन की मिली थी एंड मैं बीस दिन बाद आ रहा हूँ।
हाँ?
हाँ यार काफ़ी ज़्यादा ही लेट हूँ मैं, क्योंकि भाई मुझे कुछ इंपॉर्टेंट काम आ गया था, तो मैं क्या करूँगा यार। इसी कारण से मुझे डर लग रहा है कहीं मुझे सर डांट ना दे। छोड़ो भाई जो होगा वो देखा जाएगा, इसमें मेरी गलती भी क्या है भाई। आ गया इंपॉर्टेंट काम, हो गया मिनट, अब इसमें क्या ही है भाई। चलो भाई चलते हैं अंदर, डांट दिया तो सुन लेंगे भाई, क्या ही कर सकते हैं हम।
अबे देख अब जाके आया है ये। <laughs>
अबे हंस क्यों रहा है
तुझे पता नहीं अब तक तेरे पे सर बहुत ज्यादा चिढ़े हुए तू तो गया आज।
भाई साहब, सच में क्या?
अबे हाँ मैं क्या झूठ बोल रहा हूँ, कहाँ पे चला गया था तू इतने दिनों से?
अरे हाँ यार मुझे कुछ ज़रूरी काम आ गया था, इसलिए मैं इतने दिनों से नहीं आ पा रहा था।
जा फिर मिलने सर से, देखते क्या होता है तेरा।
भाई यार ये ऐसा क्यों बोल रहा है, अब तो मुझे काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है। एंड भाई आज पुलिस स्टेशन के अंदर इतनी ज़्यादा भीड़ क्यों है? रोज तो नहीं होती पुलिस स्टेशन के अंदर इतनी भीड़, तो आज क्यों है? रुक भाई किसी से पूछ लेते हैं। हाँ भाई यहाँ पे आज इतनी भीड़ क्यों है?
अरे सर यहाँ पे ना आज एक पुलिस वाले की जगह खाली होने वाली है, तो मैं ना उसके लगा लगने की ट्राई करने वाला हूँ।
हैं? अबे ये क्या बोल रहा है, यहाँ पे कौन सी पुलिस वाले की जगह खाली होने वाली है?
अरे होने तो वाली है सर, मैंने पेपर के अंदर पढ़ा था और ये सारे लोग भी उसी के लिए आए हैं।
अबे यार ये बंदा क्या बड़बड़ा रहा है, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। छोड़ो भाई मैं अपना ड्रेस चेंज करके आता हूँ।
ए, ऊपर क्यों जा रहा है, नीचे आ।
अबे सर मुझे क्यों आवाज़ दे रहे हैं?
हाँ तो आ गया तू, कहाँ पे था तू? दो तीन साल और रुक जाता वहाँ पे।
अरे सर आप क्या बोल रहे हो, उसको दो साल नहीं दस साल के लिए छुट्टी दे दो। हाँ नहीं तो क्या, यहाँ पे कितना काम पड़ा हुआ है इसको तो पता ही नहीं होता है कुछ।
सॉरी सर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम आ गया था, इसलिए मैं बीस दिन लेट आ गया।
अरे नहीं नहीं, इसमें तेरी थोड़ी ना गलती है, इसमें तो मेरी गलती है, तू हमेशा के लिए छुट्टी ले ले अब।
नहीं नहीं सर आप ये क्या कह रहे हो?
एक बार बोला ना सर ने, निकल यहाँ से।
अरे अरे
अरे मुंह क्या देख रहा है मेरा, निकल।
अबे भाई यहाँ पे मुझे पुलिस की नौकरी से निकाल दिया।
रुक रुक एक मिनट रुक।
हाँ सर बोलिए बोलिए।
कुछ नहीं, गाड़ी यहाँ पे ही रख के जाना, इतना ही बोला था। On the way, on the way.
अबे हाँ यार इतना समझ में आता है, मुझे नौकरी से निकाल दिया तो गाड़ी थोड़ी ना लेके जाने वाला हूँ मैं। भाई यार मुझे नौकरी से निकाल दिया, सिर्फ बीस दिन ही तो लेट आया था मैं। और ऐसा भी नहीं कि मैं घूमने गया था, यहाँ वहाँ घूम रहा था, मैं मजा मार रहा था, नहीं इंपॉर्टेंट काम से थोड़ा बाहर गया था एंड लेट हो गया तो सीधा नौकरी से ही निकाल दिया। छोड़ो भाई फिलहाल तो घर पे चलते हैं एंड पुलिस स्टेशन के पास में ही मेरा घर। चलो भाई घर पे आ चुके हैं और मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है भाई, मैं तो उसको छोड़ूंगा नहीं। फिलहाल तो भाई क्या ही कर सकते हैं भाई हम अभी। अबे यार अब मैं क्या करूँ यार, मुझे बहुत ज़्यादा बोर हो रहा है और साथ ही साथ गुस्सा भी आ रहा है। चलो भाई थोड़ी देर टीवी देख लेते हैं, गुस्सा ठंडा हो जाएगा मेरा। एंड भाई ये टीवी के अंदर ये क्या दिखा रहे
तो क्या आपको भी GHOST RIDER बनना है? अगर हाँ तो अभी टाइप कीजिए आरजे स्टोर के अंदर GHOST RIDER एंड कंप्लीट कीजिए कुछ टास्क एंड बन जाए GHOST RIDER.
भाई साहब? सच में क्या भाई मैं GHOST RIDER बन जाऊंगा?
लेकिन भाई ये न्यूज़ वाले कुछ भी फेक दिखाते हैं, लेकिन भाई ट्राई करने में क्या दिक्कत है, एक बार ट्राई करके देख ही लेते हैं। तो फटक से यहाँ पे मोबाइल को निकालते हैं एंड आरजे स्टूल के अंदर लिखते हैं GHOST RIDER एंड ये लिख दिया मैंने GHOST RIDER एंड इसके ऊपर क्लिक करते हैं। भाई सच में यहाँ पे तो ये वर्क कर रहा है एंड यहाँ पे हमारा पहला टास्क आ चुका है जो कि है डिस्ट्रॉय द पुलिस स्टेशन. भाई साहब पहला ही टास्क इतना ज्यादा खतरनाक दे दिया और भाई इन्होंने मुझे आरपीजी भी दे दी। तो भाई यहाँ पे मैं टाइम पास क्यों कर रहा हूँ, चलो भाई पुलिस स्टेशन पे चलते हैं एंड उड़ा देते हैं पूरे पुलिस स्टेशन को। और यहाँ पे मैं इतना घूम के नहीं जाने वाला, मैं डायरेक्ट इस वाली दीवार से जंप करके जाने वाला हूँ। चलो फटाक से इस दीवार के ऊपर चढ़ते हैं। भाई साहब चढ़ गया भाई मैं इस दीवार के ऊपर, फटाक से यहाँ से जंप लगाते हैं। भाई सिर्फ कमर ना टूट जाए, नहीं भाई नहीं टूटी। अब स्टार्ट करते हैं भाई पुलिस स्टेशन को डिस्ट्रॉय करना। सबसे पहले तो भाई ये सारी गाड़ियों को उड़ाऊंगा मैं। और अब इन पुलिस वालों की बारी, ये ले भाई। और अंदर से भी भागे आ रहे हैं, इनको भी मारते हैं, खत्म भाई सारे। और यहाँ पे कुछ गाड़ियाँ बाकी है, इनको भी उड़ा देते हैं। एंड यहाँ पे मैंने लगभग सारी गाड़ियों को उड़ा दिया है। अबे भाई एक रहने देते हैं, मुझे यहाँ से भागना भी तो है। भाई साहब यहाँ पे और पुलिस आती होगी, फटाक से यहाँ पे पुलिस वाले की ही गाड़ी लेके भाग जाते हैं। अच्छा हुआ भाई मैंने इस गाड़ी को उड़ाया नहीं, और जिन गाड़ियों को मैंने उड़ाया उनकी कितनी ज्यादा पास खड़ी है भाई ये, तो भी इसके अंदर आग नहीं लगी। छोड़ो भाई मेरे लिए तो अच्छा ही है, जल्दी से यहाँ से चलते हैं। और यहाँ पे मैंने पहला वाला टास्क तो कंप्लीट कर लिया है, लेकिन भाई मेरे पीछे थ्री स्टार पुलिस लगी है, ये कब गायब होगी? ये देखो भाई कितनी सारी पुलिस की गाड़ियाँ आ रही है मेरे पीछे। भाई साहब अबे ये कहाँ पे ठोक दी मैंने, फटाक से यहाँ से निकलना पड़ेगा। लेकिन भाई मैं जाऊँ कहाँ जहाँ पे पुलिस ना आए। हाँ भाई चलो भाई अपने ओल्ड हाउस पे चलते हैं। भाई साहब जैसे जैसे मैं यहाँ पे ओल्ड हाउस पे आ चुका हूँ एंड भाई रास्ते में काफी ज्यादा पुलिस थी। अबे नहीं यहाँ पे भी पुलिस आ गई। अबे नहीं इन्होंने तो मेरे ऊपर फायर करना स्टार्ट कर दिया, जल्दी भागना पड़ेगा घर के अंदर। भाई साहब यहाँ पे मैं घर के अंदर आ चुका हूँ एंड छुपके से देखते हैं भाई नीचे पुलिस है या फिर नहीं। नहीं भाई मुझे तो पुलिस नहीं दिख रही है। नहीं भाई है, है। भाई साहब नीचे ही खड़ी है भाई पुलिस, अब मैं क्या करूँ यार। आइडिया भाई यहाँ पे मैं छत के ऊपर चला जाता हूँ, उसके बाद देखते हैं भाई क्या करना है। एंड ये देखो भाई सामने कितनी सारी पुलिस की गाड़ी है और यहाँ पे हम छत के ऊपर आ चुके हैं और यहाँ पे हम सेफ है भाई, यहाँ पे पुलिस वाले नहीं आ सकते। और अब मुझे सिर्फ वेट करना है यहाँ पे पहले GHOST RIDER का। एक सेकंड भाई फोन बजा, तो भाई चेक करते फोन, देखते क्या है। एंड भाई यहाँ पे हमारा पहले GHOST RIDER की लोकेशन आ चुकी है और ये तो बच्चा है भाई, लेकिन भाई काफी खतरनाक दिख रहा है। एंड भाई ये तो जुरासिक पार्क लग रहा है मुझे। हाँ भाई ये जुरासिक पार्क ही है। चलो भाई फटाक से जुरासिक पार्क के अंदर चलते हैं। लेकिन यार मेरे पास तो गाड़ी ही नहीं है, क्या करूँ अब क्या करूँ। हाँ याद आया, यहाँ पे मेरे ओल्ड हाउस के गैरेज में एक सुपर स्प्लेंडर रखी होती है, क्योंकि भाई मैंने उसको यूज करना काफी दिनों पहले ही बंद कर दिया था। लेकिन भाई उस गैरेज तक जाने के लिए मुझे काफी ज्यादा पार्कोर करना पड़ेगा। चलो पार्कोर शुरू करते हैं। एंड यहाँ पे मैं इस टेरेस के ऊपर आ चुका हूँ एंड इस टेरेस से मुझे सीधा लगाना है जंप इस बालकनी के अंदर एंड परफेक्ट। और भाई अभी तक खत्म नहीं हुआ है, अभी मुझे इस बालकनी से जंप लगाना है। एंड भाई आज तो इसकी पक्की कमर टूटेगी।
भाई इतनी मेहनत से नीचे आया हूँ तो यहाँ पे सुपर स्प्लेंडर तो होनी चाहिए। भाई सब है यार यहाँ पे सुपर स्प्लेंडर। भाई मुझे लगा था यहाँ पे सुपर स्प्लेंडर नहीं होगी क्योंकि भाई चोर भी बहुत सारे भाई हमारे सिटी के अंदर। तो भाई अच्छा हुआ कि यहाँ पे हमारे सुपर स्प्लेंडर थी, नहीं तो भाई क्या हो जाता भाई मेरा आज। और भाई पुलिस अभी भी मुझे घर के सामने ही ढूंढ रही है एंड मैं घर के बैक साइड से भाग भी गया। चलो भाई फटाक से चलते हैं अब जुरासिक पार्क के अंदर एंड कलेक्ट करते हैं उस GHOST RIDER के बच्चे को। हाँ भाई हम बच्चा भी बोल सकते हैं उसे। यहाँ पे हम जुरासिक पार्क के अंदर आ चुके हैं एंड भाई जुरासिक पार्क तो काफी ज्यादा बड़ा है यार, मैं कहाँ पे ढूंढूं भाई उसे अब।
2,000 years later.
भाई साहब यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है एंड मैंने इधर उधर सब जगह देख लिया लेकिन मुझे अब तक नहीं मिला। एक सेकेंड भाई वो सामने क्या है पेड़ के पीछे? भाई देखते हैं पेड़ के पीछे क्या है, काफ़ी ज़्यादा चमक रहा है। अबे ये यहाँ पे भाई मैं कब का ढूंढ रहा हूँ इसे। तो भाई हमें यहाँ पे हमारा पहला GHOST RIDER मिल चुका है एंड भाई मैं इसके अंदर अपग्रेड नहीं होऊंगा क्योंकि भाई अभी तक ये बच्चा ही है भाई, लेकिन फिलहाल के लिए इसको कलेक्ट कर लेते हैं एंड ये मैंने कलेक्ट कर लिया एंड भाई चलते हैं अब जुरासिक पार्क से बाहर क्योंकि भाई यहाँ पे काफी सारे डायनासोर्स हैं। एक भी डायनासोर सामने आ गया ना भाई तो गए हम। तो फटाक से बाइक के ऊपर बैठते हैं एंड चलते हैं जुरासिक पार्क से बाहर। तो यहाँ पे मैं जुरासिक पार्क से बाहर आ चुका हूँ एंड नेक्स्ट टास्क के लिए मुझे बाइक से नीचे उतरना पड़ेगा। एंड यहाँ पे देखो भाई फोन भी बज चुका है हमारा एंड यहाँ पे हमारा नेक्स्ट टास्क भी आ चुका है जो कि है कि all the zombies on airport. भाई साहब ये भी काफी खतरनाक चैलेंज है क्योंकि भाई एयरपोर्ट के ऊपर काफी ज्यादा ज़ॉम्बीज होते हैं एंड उनको मारना काफी ज्यादा मुश्किल है, लेकिन भाई टास्क दिया है तो कंप्लीट तो करना पड़ेगा। तो चलते भाई फटाक से एयरपोर्ट पे। यहाँ पे मैं एयरपोर्ट पे आ चुका हूँ एंड एक सेकेंड भाई ये सामने क्या है भाई साहब, यहाँ पे GHOST RIDER बाइक रखी हुई है और आपको तो पता है भाई GHOST RIDER बाइक कितनी ज्यादा पावरफुल है भाई, ज़ॉम्बीज तो एक मिनट के अंदर जल जाते हैं सारे। आ जाओ भाई आ जाओ भाई, सारे ज़ॉम्बीज अब नहीं छोड़ूंगा मैं किसी को। भाई साहब कितने सारे ज़ॉम्बीज है भाई ये, एंड मैं बाइक से कैसे नीचे गिर गया भाई। यहाँ पे तो सारे के सारे ज़ॉम्बीज मेरे ही ऊपर आ गए एंड सब के सब जल रहे भाई यहाँ पे GHOST RIDER बाइक से। एंड यहाँ पे मैं जैसे तैसे निकल के बाहर आ चुका हूँ एंड ये लगा दिया मैंने जंप। भाई बच गया भाई, कितने सारे ज़ॉम्बीज थे वहाँ पे और चार पांच ज़ॉम्बीज तो यहाँ पे भी आ गए। रुको भाई इनको GHOST RIDER बाइक के पास लेके जाते हैं। ये रहे भाई यहाँ पे है एंड ये लो भाई आ जाओ भाई यहाँ पे एंड ये जल गए सारे। देखा ना भाई कितनी ज़्यादा पावरफुल है GHOST RIDER बाइक, कुछ ही मिनटों के अंदर सारे ज़ॉम्बीज को मार दिया। एंड यहाँ पे हमारा दूसरा टास्क भी कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे दूसरी GHOST RIDER की लोकेशन भी आ चुकी है। एंड भाई ये तो एयरपोर्ट पे ही है, ये तो रही भाई सामने बिल्डिंग, हंड्रेड परसेंट इसके ही ऊपर है हमारा दूसरा वाला GHOST RIDER. जैसे तैसे मैं इस बिल्डिंग के ऊपर आ चुका हूँ और अब देखते हैं भाई कहाँ पे वो GHOST RIDER. ओके भाई वो रहा सामने, मुझे मिल चुका है। एंड भाई साहब यहाँ पे हमें हमारा दूसरा GHOST RIDER मिल चुका है, लेकिन मैं इसके अंदर भी अपग्रेड नहीं होने वाला हूँ। मतलब मस्त तो है ये भी, लेकिन क्या पता भाई इसके बाद वाला और ज्यादा खतरनाक हो। तो फिलहाल के लिए इसे भी कलेक्ट कर लेते हैं एंड ये मैंने कलेक्ट कर लिया। तो अब चलते हैं नीचे एंड देखते हैं हमारा next task and last task कौन सा होने वाला है। यहाँ पे फोन बज चुका है, मतलब हमारा नेक्स्ट टास्क आ चुका है जो कि है किल टू बिग मॉन्स्टर्स। जो न्यू गेम के अंदर बड़ा वाला मॉन्स्टर ऐड हुआ है उसकी बात तो नहीं कर रहा ना भाई, ये लगता है भाई उसकी ही बात कर रही है। नहीं यार वो तो काफी ज्यादा खतरनाक है और उनको गन से मारो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, सिर्फ आरपीजी से मार सकते हैं हम उन्हें। और ये लो भाई जिनका नाम ले रहे थे वो आ भी चुके हैं। और भाई ये तो हाथ धोके पड़े हैं मेरे पीछे। रुको भाई इनको बताना ही पड़ेगा। फटाक से बाइक से उतरते हैं एंड निकालते हैं आरपीजी। हाँ आ जाओ अब कहाँ पे, ये रहा भाई, इसको मारते हैं, ये ले भाई खत्म। और भाई दूसरा तो भाई आरपीजी देख के ही भाग गया। नहीं नहीं भाई उसको पकड़ना पड़ेगा, नहीं तो हम टास्क कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। फटाक से बाइक के ऊपर बैठते हैं एंड चलते भाई उसके पास। अबे यार कहाँ पे भाग गया भाई, ये मुझे दिख क्यों नहीं रहा है। ओके ओके भाई मिल गया, फटाक से बाइक से उतरते हैं। अबे नहीं भाई ये तो भाग रहा है, इसको जल्दी मारना पड़ेगा। एंड ये निकाल दी मैंने आरपीजी, ये ले भाई खत्म। और यहाँ पे हमारा लास्ट टास्क भी कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे आ चुकी है हमारे लास्ट GHOST RIDER की लोकेशन। एंड भाई ये तो मुझे किसी बिल्डिंग के ऊपर लग रहा है और ये कहीं हमारे गेम की सबसे ऊंची बिल्डिंग तो नहीं है ना भाई, क्योंकि भाई पीछे स्काई दिख रहा है। हाँ यार मुझे हमारे गेम की सबसे ऊंची बिल्डिंग ही लग रही है। तो चलते भाई फटाक से हमारे गेम के सबसे ऊंची बिल्डिंग के पास, जो कि हमारे सिटी के बीचों बीच। एंड ये देखो भाई कितनी ज्यादा बड़ी बिल्डिंग है, मैं तो इसको अच्छे से देख भी नहीं पा रहा हूँ। लेकिन यार यहाँ पे तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी, मैं बिल्डिंग के ऊपर जाऊंगा कैसे? मैं स्पाइडरमैन तो हूँ नहीं डायरेक्ट जाने के लिए, एंड अंदर से भी जा नहीं सकता, बिल्डिंग बंद है। तो क्या अब मैं भाई GHOST RIDER नहीं बन पाऊंगा? एक सेकेंड भाई, यहाँ पे ये जेट पैक क्या कर रहा है? छोड़ो भाई मुझे क्या करना है, मैं तो जा रहा हूँ सीधा इससे ऊपर। यहाँ पे बिल्डिंग के ऊपर आ चुके हैं एंड भाई काफी ज्यादा टाइम लगा भाई बिल्डिंग के ऊपर आने के लिए, क्योंकि भाई सिटी की सबसे बड़ी बिल्डिंग है ये। एंड ये रहा भाई हमारा सामने आखिरी वाला GHOST RIDER. एंड भाई ये कितना ज्यादा खतरनाक है, क्या अब मैं इसके अंदर अपग्रेड हो जाऊंगा? भाई साहब यहाँ पे मैं GHOST RIDER बन चुका हूँ एंड इसकी सारी पावर्स मेरे पास आ चुकी है।
बे जल्दी उठ जा नालायक।
हाँ, ये सपना था भाई यार, मैं GHOST RIDER बन गया था, कितना ज्यादा मजा आ रहा था। बाकी तुम्हें ये वीडियो जरा सी भी पसंद आई होगी तो लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो। अगर तुम्हें हमारी पिछली Indian bike driving 3D की वीडियो देखनी तो यहाँ पे क्लिक करके देख लो। मैं आपको वही मिलता हूँ।